हेलो फ्रेंड्स, welcome back. मैं अभय, कंसल्टेंट ऑप्टोमेट्रिस्ट। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ocular migraine के बारे में, जो आंखों से संबंधित माइग्रेन होता है इसके बारे में। आंखों से संबंधित माइग्रेन में किस तरह का सिर दर्द होता है, साथ ही माइग्रेन का उपचार है या नहीं है, आज हम इस वीडियो में सारा कुछ Discuss करेंगे। तो जो माइग्रेन है ये आधे सर का दर्द है। अगर सर में दर्द होने के बाद आपकी आंखों में दर्द होता है तो ये माइग्रेन की निशानी है। अगर आपको इस तरह का दर्द है तो एक बार आई टेस्ट ज़रूर कराएं, क्योंकि माइग्रेन आधे सिर का दर्द है, इसमें आंखों के दर्द के साथ साथ वोमिटिंग और चक्कर आने जैसे भी समस्या आने लगती है। यह सब इसलिए होता है क्योंकि जो आपके प्रोवोकिंग फैक्टर्स हैं, जो आपके ट्रिगर्स हैं, जैसे आप समय से खाना नहीं खाया, आपने अच्छी नींद नहीं ली, या फिर देर रात तक जागते रहे, या फिर आपने धूप में गाड़ी चला लिया, या आपने तेज़ साउंड सुन लिया, तो ये सब आपके ट्रिगर्स हैं, इसकी वजह से ये समस्याएं हो जाती हैं। अब बात करते हैं माइग्रेन के टिपिकल सर दर्द के बारे में। तो माइग्रेन का इसमें एक ऑरा होता है, मतलब माइग्रेन होने के पहले आंखों में दर्द, आंखों में धुंधलापन, साथ ही चिंगारी जैसी आकृतियां दिखने लगती हैं। तो ये सब ocular migraine की निशानी होती है। ये आपके लिए सिग्नल्स हैं कि आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है, आपको इसका ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, और अगर ये समस्या बार-बार होती है तो आपको इसका लंबे समय तक इलाज कराना पड़ेगा। अब बहुत लोगों का सवाल रहता है क्या माइग्रेन का उपचार है या नहीं है। बहुत सारे लोग मेरे से भी पूछते हैं कि क्या माइग्रेन का उपचार नहीं है। तो दोस्तों, ये जो माइग्रेन की समस्या है ये आपके ट्रिगर्स की वजह से है, ये आपकी लाइफ स्टाइल से जुड़ी हुई है, क्योंकि जब आप समय से खाना नहीं खाते, समय से आप अपनी लाइफ स्टाइल को व्यवस्थित नहीं करते हैं, तो आपको ये समस्या होने लगती है। अब जिन लोगों की इरेगुलर लाइफ स्टाइल है जिसकी वजह से पेन हो रहा है, तो उनको अपनी दिनचर्या ठीक करनी पड़ेगी। योगा, मेडिटेशन और समय से खाना, साथ ही समय से दवाइयाँ लेना, ये सब कुल मिला करके जितनी भी चीज़ें हैं इनको मिला करके आपका रिजल्ट आता है और कई सारे पेशेंट ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन जो पेशेंट अपनी लाइफ स्टाइल नहीं ठीक करते, समय से खाना नहीं खाते, समय से दवाइयाँ नहीं लेते, तो इनकी प्रॉब्लम धीरे धीरे सीवियर हो जाती है और इनको आंखों में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, साथ ही आपका Headache बहुत ज़्यादा होने लगता है और कई बार पेशेंट की ब्रेन का एमआरआई वगैरह भी कराना पड़ता है और बहुत सारे लोगों का आंख में पावर होता है, उनका सिलेंड्रिकल पावर की वजह से भी यह समस्या हो जाती है। अब यह जो माइग्रेन की सीवियरिटी है, जो ड्यूरेशन टाइम है कि आपको दो घंटे होगा, अड़तालीस घंटे होगा या फिर और ज़्यादा होता है, तो इसी के हिसाब से आपका माइग्रेन का इलाज होता है। कुछ लोग अल्टरनेटिव थेरेपी पर चले जाते हैं, जैसे कि कुछ लोग सोचते हैं कि अगर हम उल्टा खड़े हो जाएंगे तो उसकी वजह से हमारा माइग्रेन कम हो जाएगा, या हम अपने हेड को दबा करके बैठ जाएंगे जिसकी वजह से हमारा माइग्रेन कम हो जाएगा। तो इसमें उस समय तो उनको आराम मिल जाती है कभी-कभी, लेकिन ये समस्या धीरे-धीरे बढ़ती चली जाती है और आगे चल करके काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो समय रहते माइग्रेन का इलाज आपको एक अच्छा जीवन दे सकता है, एक अच्छी लाइफ दे सकता है, तो आप इसका ट्रीटमेंट लें।
अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे आगे आने वाले वीडियो आई की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो आप लोगों को मिलते रहें। Thank you.